जंगल वलवा देते हो। नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar. बुलेटिन की शुरुआत करें, लेकिन उससे पहले हेडलाइंस पर एक नजर। बीजेपी ने कैप्टन अमरिंदर सिंह और सुनील जाखड़ को बनाया राष्ट्रीय कार्य समिति का सदस्य, जयवीर शेरगिल को बनाया राष्ट्रीय प्रवक्ता। सिद्धू मूसेवाला मर्डर मामला, मास्टरमाइंड गैंगस्टर गोल्डी बरार हिरासत में। ईडी के दफ्तर पहुँची नोरा फतेही, 200 करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग केस में पूछताछ। छत्तीसगढ़ में बड़ा हादसा, खदान धंसने से फंसे कई ग्रामीण, सात की मौत। बीजेपी में आज बड़ा फेरबदल किया गया। पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा की टीम में अब कांग्रेस से भाजपा में शामिल हुए पंजाब के पूर्व सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह और जयवीर जयवीर शेरगिल को जगह दी गई। कांग्रेस के प्रवक्ता रहे शेरगिल को भाजपा ने अपना राष्ट्रीय प्रवक्ता नियुक्त किया। वहीं कैप्टन अमरिंदर सिंह, सुनील जाखड़, स्वतंत्र देव सिंह को राष्ट्रीय कार्य समिति का सदस्य चुना गया है। पंजाबी सिंगर सिंधु सिद्धू मूसेवाला की हत्या के मास्टरमाइंड गोल्डी बरार को अमेरिका के कैलिफोर्निया से हिरासत में लिया गया है। इंटरपोल ने कुछ समय पहले ही उसके खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया था। गोल्डी बरार के खिलाफ भारत में 16 से ज्यादा मामले दर्ज हैं। वो भारत से कनाडा भाग गया था, लेकिन कुछ समय पहले उसने कैलिफोर्निया को अपना नया ठिकाना बना लिया था। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार मूसेवाला की हत्या का मास्टरमाइंड गोल्डी बरार और लॉरेंस बिश्नोई है। 200 करोड़ की ठगी और सुकेश चंद्रशेखर मामले में पूछताछ के लिए नोरा फतेही दिल्ली के प्रवर्तन निदेशालय कार्यालय पहुँची। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में एक्ट्रेस से पहले भी कई बार पूछताछ हो चुकी है। नोरा से ईडी ने पांचवीं बार पूछताछ किया। इससे पहले 15 सितंबर को भी नोरा को पूछताछ के लिए बुलाया गया था। दिल्ली पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा की नजर इस मामले से जुड़े हर शख्स पर टिकी हुई है। हाल ही में सुकेश की मैनेजर पिंकी ईरानी को भी दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। छत्तीसगढ़ में एक छत्तीसगढ़ में आज एक बड़ा हादसा हो गया। जगदलपुर से 11 किलोमीटर दूर मालगांव में छुई खदान अचानक धंस गई। इस हादसे की चपेट में आने से अब तक सात लोगों की मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि इस हादसे में इस हादसे की चपेट में आने से 12 से ज्यादा ग्रामीण उसमें फंस गए थे और कई लोगों के इसमें फंसे होने की आशंका है। पुलिस और एसडीआरएफ ने उन्हें बचाने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया। अब तक सात लोगों का रेस्क्यू किया जा चुका है, वहीं सात लोगों की मौत भी हो चुकी है।
यूपी के गौतम बुद्ध नगर जिले के बिसरखा थाना पुलिस ने एक युवती की हत्या कर उसके चेहरे पर तेजाब डालकर शव की पहचान मिटाने के मामले में एक युवक और युवती को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया कि मरने वाली युवती की पहचान हेमा चौधरी के रूप में की गई है, जबकि गिरफ्तार किए गए दोनों आरोपियों की पहचान पायल और अजय के तौर पर की गई है। भारतीय टीम के ओपनर केएल राहुल अब जल्द ही शादी के बंधन में बंधने जा रहे हैं। वो बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता सुनील शेट्टी की बेटी आथिया से शादी करने जा रहे हैं। इस बात की चर्चा मीडिया में जोरों पर है। खुद सुनील शेट्टी ने भी हाल ही में मीडिया के सामने इस बात की पुष्टि की थी। बीसीसीआई सूत्रों के हवाले से इनसाइड रिपोर्ट ने लिखा कि राहुल को कोई चोट या बीमारी नहीं थी, बल्कि उन्होंने निजी कारणों से ब्रेक लिया है। ऐसे में माना जा रहा है कि उन्होंने शादी की तैयारियों के लिए ही न्यूजीलैंड दौरे से ब्रेक लिया। बता दें कि इससे पहले वर्ल्ड कप के दौरान आथिया शेट्टी को राहुल के साथ ऑस्ट्रेलिया में देखा गया था। अभिनेता से नेता बने मशहूर एक्टर परेश रावल अपने बयानों को लेकर अक्सर सुर्खियों में रहते हैं। वलसाड़ में बंगालियों पर दिए विवादित बयान के बाद जब मामला बढ़ा तो उन्होंने अपनी माफी मांग ली। उन्होंने अपनी सफाई में कहा, बंगालियों से उनका अवैध उन्होंने अपनी सफाई में कहा कि बंगालियों से उनका मतलब अवैध बांग्लादेशियों और रोहिंग्या से था। अगर किसी को ठेस पहुंची तो माफी मांगता हूं। वलसाड़ रैली में परेश ने कहा था कि गैस सिलेंडर महंगे हैं, कभी ना कभी उनकी कीमत कम हो ही जाएगी, लोगों को रोजगार भी मिलेगा, लेकिन दिल्ली की तरह ही अगर रोहिंग्या और बांग्लादेशी आपके आसपास रहने लगे तो क्या होगा? गैस सिलेंडर का आपका क्या करेंगे? बंगालियों के लिए मछली पकाओगे। गुजरात के लोग महंगाई को सहन करेंगे, लेकिन पड़ोस के बांग्लादेशियों और रोहिंग्या को नहीं। bihar में इस समय उपचुनाव को लेकर प्रचार जोरों पर चल रहा है। सीएम नीतीश कुमार भी आज कुढ़नी में चुनावी जनसभा को संबोधित करने पहुंचे। इस दौरान सीटीईटी और बीटीईटी के अभ्यर्थियों ने मुख्यमंत्री शर्म करो डूब मरो के साथ साथ हाय हाय के नारे लगा दिए। उन नारों को सुन नीतीश कुमार के समर्थकों ने सभी अभ्यर्थियों को कुर्सियों से मारकर भगा दिया। इस घटना का एक वीडियो सामने आया है, उसमें कई लोग कुर्सियों को फेंकते दिख रहे हैं। एआईयूडीएफ के अध्यक्ष और सांसद बदरुद्दीन अजमल ने एक बार फिर विवादित बयान दिया है। इस बार उन्होंने छोटी उम्र में लड़की की शादियों का समर्थन करते हुए कहा कि हिंदुओं को अपनी लड़कियों की शादी 18 से 20 साल में कर देनी चाहिए और उनको इसी मुस्लिम फार्मूले का पालन करना चाहिए। जनसंख्या वृद्धि पर अपनी बात रखते हुए मौलाना बदरुद्दीन अजमल ने कहा कि हिंदू 40 साल पहले दो तीन गैर कानूनी तरीके से बीवियां रखते हैं। 40 साल के बाद बच्चा पैदा करने की क्षमता कहां रहती है? उनको मुसलमानों के फॉर्मूले को अपनाकर अपने बच्चों को 18-20 साल की उम्र में शादी करा देनी चाहिए।
कर्नाटक में टीपू सुल्तान पर आधारित एक कन्नड़ फिल्म जो टीपू निजा कंसुगलू पर अब विवाद छिड़ गया है। इसके राइटर और डायरेक्टर अडांडा सी करियप्पा को मौत की धमकी वाला लेटर मिला है, जिसमें लिखा है, शो बंद करो नहीं तो तुम्हें मार दिया जाएगा। डायरेक्टर ने मैसूर के जयलक्ष्मीपुरम पुलिस थाने में शिकायत दर्ज कराई है और आगे की जांच की जा रही है। आगरा के पिढ़ोरा क्षेत्र के गांव गोपालपुरा में एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। यहां पुलिस की वर्दी में आए कुछ बदमाशों ने सात साल के मासूम का दिन दहाड़े अपहरण कर लिया। पुलिस की वर्दी पहनकर यह करतूत करने वाले लोगों को जब ग्रामीणों ने देखा तो इनमें से एक को धर दबोचा, बाकी उसके साथी कार और बच्चे को लेकर फरार हो गए। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Ki Khabar।